Good evening everyone, मैं एस के सिन्हा। आज 28 तारीख के सेकंड Shift में जो पेपर आए हैं उनके ऑर्गेनिक Chemistry के questions मैं डिस्कस कर रहा हूं। और कुछ questions यहाँ काफ़ी अच्छे questions हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग देखते हैं, ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन, ये मैकेनिज्म रिलेटेड क्वेश्चन। और इस क्वेश्चन में क्या दिया गया कि आपके पास एक अल्कोहल है, H plus है, H plus का मतलब एसिडिक मीडियम है, स्ट्रॉन्ग एसिड मानते हैं, और साथ ही साथ हीट है। तो यहाँ क्या बनना चाहिए? तो अगर आपको मैकेनिज्म का थोड़ा बहुत भी आइडिया है तो ये दिमाग में रखना है कि OH ग्रुप यहाँ पे लोन पेयर है, यह प्रोटॉन एक्सेप्ट करेगा और प्रोटॉन प्रोटोनेशन के बाद this will gives, ये क्या देगा? तो यहाँ पे ये बन जाएगा हमारे पास ऑक्सोनियम आयन, और यह ऑक्सोनियम आयन आगे क्या करेगा? तो यह ऑक्सोनियम आयन यहाँ पर वाटर निकल जाएगा और ये बना देगा कार्बोकैटायन। मतलब कार्बोकैटायन बनने का मतलब यह हो गया कि ये रास्ता चला गया। अब यहाँ पर हमारे पास दो घटनाएं घट सकती हैं। एक घटना घट सकती है, हम वहाँ यहाँ ध्यान देना कि कार्बोकैटायन जहाँ होता है वहाँ दो तरह की घटनाएं घटती हैं, या तो एलिमिनेशन होता है या एस एन वन होता है। तो खैर यहाँ हीट भी दिया हुआ है, इसका क्या मतलब है कि यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होने की संभावना है। ओके, और अगेन जहाँ कार्बोकैटायन होता है वहाँ क्या होता है? तो रीअरेंजमेंट होता है। तो आप देखिए कि इसके बगल वाला ये कार्बन कैसा है, तो टू डिग्री, और बगल वाले कार्बन पे क्या क्या है, तो दो मिथाइल ग्रुप है। तो बहुत ही आसानी से ये मिथाइल यहाँ शिफ्ट कर सकता है, माइग्रेट कर सकता है। और इसके माइग्रेशन से अब क्या बनेगा? तो अब आप देखिए कि क्या बेटर बन रहा है कि नहीं पहले से। तो जवाब है कि इसके जाने से, माइग्रेशन से यहाँ पर क्या बन रहा है, तो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन। तो ऑब्वियस है कि three degree carbocation is more stable than two degree carbocation. तो हम इस रास्ते से जाएंगे, इसको रीअरेंज कराएंगे, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बनाएंगे। और इसके बाद क्या होने वाला है, तो इसके बाद होने वाला है यहाँ पर एलिमिनेशन रिएक्शन। अब यहाँ पर दो दो हाइड्रोजन हैं, दोनों साइड में हैं, तो कौन सा एल्कीन बनेगा? तो जो ज़्यादा स्टेबल एल्कीन होगा वो बनेगा। ये प्रोटॉन यहाँ से निकल जाएगा और आपके पास एक ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा, एल्कीन बनेगा। और वो कौन सा एल्कीन है? तो वो एल्कीन ये है। क्या ये कहीं मेंशन हो रहा है, दिख रहा है? तो जवाब है कि हाँ, वन में। तो इसका क्या मतलब है कि this is the answer, correct answer क्या हुआ इसका, वन हो गया। मैकेनिज्म कौन सा हुआ? एलिमिनेशन रिएक्शन हुआ। और साथ ही साथ यहाँ पर क्या हो रहा है, रीअरेंजमेंट हो रहा है। काफी अच्छा क्वेश्चन JEE Main के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है एरोमेटिक कंपाउंड का, एनिलीन पे dependent. Find correct option regarding the reaction. इस रिएक्शन के बारे में करेक्ट ऑप्शन का कॉम्बिनेशन कौन सा है? तो पहला नंबर हमारे पास एनिलीन दिया हुआ है और एनिलीन का हम नाइट्रेशन करा रहे हैं, एनिलीन का नाइट्रेशन करा रहे हैं स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में, एच टू एस ओ फोर भी है, एच एन ओ थ्री भी है। तो यहाँ पर क्या होगा? तो पहला नंबर एनिलीन का जब भी हम नाइट्रेटिंग मिक्सचर में नाइट्रेशन कराएंगे तो जो हमारा स्ट्रॉन्गर एसिड होगा वो क्या हो जाएगा, एच टू एस ओ फोर। और ये स्ट्रॉन्गर एसिड क्या करेगा, तो ये स्ट्रॉन्गर एसिड प्रोटोनेट यहाँ पर क्या करेगा, सबसे पहले प्रोटॉन देगा और यह प्रोटॉन आगे क्या करता है, तो ये प्रोटॉन आगे करता है कि प्रोटोनेशन करता है किसका, एच एन ओ थ्री का। और यहाँ पर क्या बनता है, तो यहाँ पे नाइट्रिक एसिड का प्रोटोनेशन करके ये बनाता है, क्या बनाता है, नाइट्रोनियम आयन। यहाँ पे वाटर निकल जाता है और नाइट्रोनियम आयन बनता है। और ये नाइट्रो जो ग्रुप है ये फर्दर क्या करेगा, तो ये फर्दर अटैक करेगा एनिलीन पे। लेकिन एक घटना और घटने वाली है, वो क्या कि एनिलीन चूंकि स्ट्रांग एसिडिक मीडियम में है तो एनिलीन पे H प्लस के साथ साथ आने के साथ साथ यहाँ क्या बन जाएगा, एनिलीनियम आयन भी बनेगा। तो इस तरीके से आप देखें कि इस सॉल्यूशन में आपके पास क्या है, एनिलीन भी है, एनिलीनियम आयन भी है और नाइट्रोनियम आयन भी है। तो कुल मिलाकर के इसमें कौन-कौन से ऑप्शन सही हैं? H N O three act as an acid. Okay, acid तो है लेकिन यहाँ पर इसका बिहेवियर एसिड का नहीं है। तो यहाँ पर कौन एसिड है, H two S O four. H two S O four act as an acid और ये फेवर कर रहा है क्या, नाइट्रोनियम आयन के फॉर्मेशन में। Again major product is formed at ortho and meta और major product is formed at para and meta position. तो इसमें कौन सा करेक्ट है? तो ये बेसिकली एक्सपेरिमेंटल डाटा है कि जब भी हम एनिलीन का नाइट्रेशन कराते हैं तो ऑर्थो हमारे पास मिलता है 51% के आसपास और मेटा मिलता है, मेटा डायरेक्टिंग क्यों हो गया, एनिलीनियम आयन के कारण, ये करीब करीब 48% के आसपास। तो इस तरीके से हमारे सही ऑप्शंस कौन-कौन हुए, तो बी एंड सॉरी यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ पर हमारे सही पोजीशन कौन-कौन है, तो यहाँ पे ऑर्थो नहीं, this is what, this is para. तो पारा पे मिलता है 51% और मेटा पे मिलता है 48%। तो सही ऑप्शन हमारा कौन-कौन सा हुआ, तो सी, सॉरी सी नहीं हुआ, तो आंसर हो गया बी एंड डी। तो बी एंड डी का कॉम्बिनेशन कौन सा है, तो ये सेकंड वाला कॉम्बिनेशन पे है। तो हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी हम एनिलीन का नाइट्रेशन कराते हैं तो हमारा मेजर प्रोडक्ट पारा है 51% और मेटा पोजीशन पे कितने हैं, 48% के आसपास। तो this is the combination, para and meta का कॉम्बिनेशन यहाँ मिलेगा।
तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया B and D. Okay, next, ये जाकर के आठवें पेपर में एक नोमेनक्लेचर का क्वेश्चन आया है, इसका आईयूपीसी नाम लिखना है, write the IUPAC name of this compound. तो इसका नाम क्या होगा? तो सबसे पहले आप देखें कि यहाँ पर क्या है, कार्बन कितना है, कार्बन का चेन क्या है, फंक्शनल ग्रुप क्या है। तो ये हमारे पास कार्बन के चेन है और इस चेन में यहाँ पर क्या बैठा हुआ है, फंक्शनल ग्रुप कौन सा है। तो functional group senior most group कौन सा है, तो senior most group is aldehyde. और इस पर सबस्टिट्यूएंट कौन कौन से हो गए, तो ऑक्सीजन हो गया सबस्टिट्यूएंट और यहाँ नाइट्रो हो गया। और इस चेन का लेंथ कितना बड़ा है तो उसे भी आप देख लीजिए कि यहाँ पर क्या होगा, one two three four five six and seven. अच्छा, एक और सबस्टिट्यूएंट है जो हम लोग ध्यान नहीं दे पाए, वो कौन सा है, ये कार्बन। तो अब यहाँ देखिए कि इसका नाम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे नाम लिखा जाएगा कि टू पे तो मिथाइल हो गया, थ्री पे ऑक्सो हो गया और सिक्स पे नाइट्रो हो गया, और इन्हें अल्फाबेटिकली अरेंज करना है। तो यहाँ पे अल्फाबेटिकली जब आप अरेंज करेंगे तो क्या लिखा आएगा, two methyl six nitro three oxo hept four hept four ene, one two three four, four ene and al. तो ये हमारे पास इसका करेक्ट आईयूपीसी नेम है, two methyl six nitro three oxo hept four ene al. Okay, next हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, स्ट्रक्चर ऑफ टैगामेट। ये बेसिकली आपके केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ का क्वेश्चन है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, fact based, it is purely fact based. आप इसे टफ मान सकते हैं, क्योंकि टफ इसलिए है कि आपको ये रटना होगा। तो टैगामेट का स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि आप एनसीईआरटी पढ़ते रहे हैं तो टैगामेट का यही स्ट्रक्चर है कि इसमें सल्फर भी होता है और यहाँ पे आप देख रहे हैं एजोल। तो यहाँ पे कुल मिलाकर के this is the structure of Tagamet. तो इस बात को ध्यान रखना है, ये टैगामेट का स्ट्रक्चर और इसका करेक्ट आंसर वन। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री का बार बार यहाँ से क्वेश्चन आते हैं और करीब करीब हर सारे पेपर्स में यहाँ पर इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री से एक क्वेश्चन आए हैं। जस्ट कल सुबह का जो एक पेपर था, आज सुबह का एक पेपर था, उसमें एक क्वेश्चन नहीं आया था। तो यहाँ पर आप देखिए सिंपल सा question, fact based, photochemical smog किसके किसे कहते हैं, ऑक्सीडाइजिंग स्मॉग। फोटोकेमिकल स्मॉग में नाइट्रो भी होता है, ओजोन भी होता है एंड पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रो नाइट्रोक्साइड होता है। तो ये पैन हो गया, N O two O three and PAN. तो this is your fact based question. अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं।
अब इस क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम लोग देखते हैं isobutyl aldehyde, this is nothing but isobutyl aldehyde and formaldehyde. Isobutyl aldehyde and formaldehyde का रिएक्शन है K2CO3 potassium carbonate. तो potassium carbonate solution is nothing but hydroxide ion. यहां से बेसिक सॉल्यूशन है, तो यहां पे क्या बनने वाला है, सेकेंड स्टेप में KCN का यूज कर रहे हैं, थर्ड स्टेप में हम लोग H3O प्लस हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं और हीट कर रहे हैं। तो इस केस में क्या बनेगा, आइसोब्यूटाइल एल्डिहाइड एंड फॉर्मल्डिहाइड। तो हम लोग देखते हैं इसके सॉल्यूशन के ऊपर। काफी अच्छा क्वेश्चन और अभी तक का बेस्ट क्वेश्चन जो हम लोग JEE Main में देख रहे हैं। अब यहां ध्यान दीजिए, तो ये हुआ हमारे पास isobutyl one two three four isobutyl aldehyde. तो आइसोब्यूटाइल एल्डिहाइड को जब हम लोग रिएक्ट कराएंगे किसके साथ, फॉर्मल्डिहाइड के साथ, कहां पर, बेसिक मीडियम में। तो यहां पर क्या होने वाला है, तो यहां पे होने वाला क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन। क्यों, अल्डिहाइड के बगल वाले एटम पे अल्फा कार्बन पे यू हैव हाइड्रोजन, तो यहाँ पे हाइड्रोजन अगर कहीं होता है तो एल्डोल कंडेंसेशन होता है। सबसे पहले क्या बनेगा, तो यहाँ पे बनेगा कार्बेनायन। वह कार्बेनायन क्या करेगा, तो दूसरे अल्डिहाइड पे अटैक करेगा। यहाँ बनेगा कार्बेनायन, सबसे पहला स्टेप में बना कार्बेनायन और दूसरे अल्डिहाइड पे अटैक कर गया। तो अल्डिहाइड पे अटैक कर गया तो ये वाला पार्ट क्या बन जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा O माइनस, यहाँ पे प्रोटॉन एक्सेप्ट कर लेगा, तो ये बन जाएगा CH2OH। Okay, this is the part. हम इसमें मान लिया जाए कि नंबरिंग कर दें वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पर ये वन कौन सा है, तो दिस इज योर वन, और ये कौन सा हो गया, यहाँ ध्यान दीजिए ये हो गया टू, और टू पे ये बॉन्ड बन गया, और यहाँ पे ध्यान दीजिए कि टू पे OH भी आ गया। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, तो ये सॉरी ये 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 कार्बन नंबर थ्री है, this is your carbon number three, और कार्बन नंबर थ्री और ये कार्बन नंबर टू पे हमारे पास अल्डिहाइड है, क्योंकि रिएक्शन तो यहाँ हो रहा है, और थ्री पे आपके पास फोर एंड फाइव हो गए। Okay, this is the aldol product. अगला कंसेप्ट कहता है कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, साइनोहाइड्रीन बनाते हैं, HCN दे देते हैं, तो HCN दे करके साइनोहाइड्रीन बना रहे हैं। तो आपको पता है कि अल्डिहाइड कीटोन्स HCN के साथ क्या बनाता है, cyanohydrin. This is your cyanohydrin. ये कार्बन नंबर टू पे बन गया साइनोहाइड्रीन। फर्दर साइनोहाइड्रीन का हाइड्रोलिसिस करते हैं, हीट करते हैं, तो साइनोहाइड्रीन यहाँ हाइड्रोलिसिस करके साइनाइड से क्या हो जाता है, कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाता है। तो ये आपका कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया। कहाँ से आया, साइनोहाइड्रीन के साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से। अगेन अब कह रहा है इंट्रामोलिकुलर एस्टरिफिकेशन। यहाँ पर अगर हम एसिड दे करके H प्लस दे करके इसी मीडियम में अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो ये कार्बन नंबर वन पे हमारे पास कार्बोनिल ग्रुप है, कार्बन नंबर टू पे अल्कोहल है, थ्री पे कुछ नहीं, फोर पे फोर पे अल्कोहल है। तो ये आप देखेंगे one two three four five, five member ring के माध्यम से ये इंट्रामोलिकुलर क्या हो जाएगा, स्टेरिफिकेशन। तो इस स्टेरिफिकेशन में कितने मेंबर का रिंग बनेगा, पाँच मेंबर का। ये ऑक्सीजन हो गया और उसके बाद सीओ ग्रुप हो गया और यहाँ पर सी एच ओ एच हो गया और अगले कार्बन पे methyl methyl and C H two. तो ये आप ध्यान दीजिए कि यहाँ पर सीओ ग्रुप, ये आपका कार्बन नंबर वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव एंड सिक्स है। तो ये आपका carbon number one, carbon number two, carbon number three, four है ना, और उसके बाद फाइव एंड सिक्स, ये हो गया हमारे फाइव एंड सिक्स। तो ये आपका प्रोडक्ट है। अब आप देख लीजिए कि रिएक्टेंट में यह हमें ऑप्शन में कहाँ मिला है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो दिस इज द प्रोडक्ट. तीन रिएक्शन यहाँ पे जुड़ा हुआ है, कौन कौन, एल्डोल, साइनोहाइड्रीन फॉर्मेशन और इसके बाद इंट्रामोलिकुलर एस्टेरिफिकेशन। तो इस क्वेश्चन को टफ माना जाएगा और JEE Main के पॉइंट ऑफ व्यू से this is really tough question. तो ये टफ क्वेश्चन है, कार्बोनिल कंपाउंड का क्वेश्चन है और यहाँ पे अगर कोई बच्चा आंसर कर रहा है तो इसका मतलब आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है, और नहीं तो आप इसकी मेहनत करें और इस तरह समझें, ये समझने की बात है कि आने वाले समय में इस तरह के और भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे। नेक्स्ट राउंड में इस तरह के क्वेश्चन की हम लोग उम्मीद कर सकते हैं। Again disaccharide X on hydrolysis gives A and B. एक डाइसैकेराइड से तो आपको पता है ऑर्गेनिक Chemistry में कार्बोहाइड्रेट में डाइसैकेराइड्स कौन कौन है, तो फ्रुक्टोज, ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, ये दोनों क्या हो गए, मोनोसैकेराइड। और इसके डाइसैकेराइड में क्या है, तो माल्टोज है, माल्टोज है और इसके बाद उसके बाद आपके पास लैक्टोज है और एक सुक्रोज है। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि डायसैकेराइड वो कौन सा डाइसैकेराइड है जो हाइड्रोलिसिस करके ए और बी देता है और ए और नाइट्रिक एसिड के साथ क्या देता है, सैक्रिक एसिड। तो ये सिक्स मेंबर का डाइकार्बोक्सिलिक एसिड देता है एंड बी इज लीवोरोटेटरी, और बी कैसा है, लीवोरोटेटरी। थोड़ा सा अगर आप अपने दिमाग पे रिकॉल करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बेसिकली ये सुक्रोज है जिसके हाइड्रोलिसिस से ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज बनता है, और ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज में फ्रुक्टोज कैसा है, तो लीवोरोटेटरी। यहाँ जो एंजाइम नेचुरली हम लोग एंजाइम यूज करते हैं, इन्वर्टेज यूज करते हैं, और उसका नाम ही ये इन्वर्टेज का मतलब ही है इन्वर्ट शुगर इसको कहा जाता है, इसलिए कि यहाँ पर इसका नेगेटिव होता है, लीवोरोटेटरी है। तो ग्लूकोज यहाँ बन गया, ग्लूकोज के नाइट्रिक एसिड के ऑक्सीडेशन से क्या बना, तो सैक्रिक एसिड।
अगर आपने बायोमोलिक्यूल अच्छे से पढ़ रखा तो ये आपका आंसर। माल्टोज, अब माल्टोज में ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज बनता है और ग्लूकोज का जो पार्ट है वो लिवोरोटेटरी नहीं होता, वो तो कैसा है, वो तो डेक्स्ट्रोरोटेटरी। नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Natural rubber is linear polymer of isoprene unit with cis isomer. देखो पॉलीमर का है चैप्टर, पॉलीमर है, आसान क्वेश्चन है, नेचुरल रबर पे है। तो नेचुरल रबर कैसे बनता है? तो बेसिकली आपके पास आइसोप्रीन यूनिट जो है, इस आइसोप्रीन यूनिट से ये बनता है। और ये कैसा होता है? तो सिस कॉम्बिनेशन होता है। ये जब भी आप इसको कंबाइन करेंगे तो this will give cis combination of rubber. तो ये बेसिकली सिस कॉम्बिनेशन में बनता है। हाँ, अब इसमें सेकंड पहला लाइन तो सही है, polymer of isoprene is polar and has coil like structure. तो अगर आप एनसीईआरटी रिकॉल करेंगे तो उसमें इस बात का जिक्र है कि this is coil like structure, coil like structure है, कॉइल लाइक स्ट्रक्चर। लेकिन एक जो शब्द और है, अगर ये पोलर है तो ये लाइन गलत है। क्यों? क्योंकि ये जो इस तरह के कंपाउंड हैं, जो पॉलीमर्स हैं नेचुरल रबर के, इन्हें हम नॉन पोलर मानते हैं और ये नॉन पोलर सॉल्वेंट में डिजॉल्वेबल है, डिजॉल्व करता है, तो ये पोलर नहीं है। अगर यहाँ पर पोलर दिया गया, चूंकि ये Memory Based Questions है तो हमारे पास ओरिजिनल क्वेश्चन नहीं है, अगर ये पोलर है तो इसका मतलब ये गलत लाइन है, और अगर ये नॉन पोलर है तो ये लाइन सही है, क्योंकि इसका एक कंपोनेंट सही है, it is coil like structure. और यहाँ क्या दिया है? पोलर। तो पोलर का मतलब यह हुआ कि उसमें कम से कम एक पोलरिटी ग्रुप, जब भी हम बात करते हैं पॉलीमर्स की, तो पोलर पॉलीमर उसे कहते हैं जिसमें कम से कम कैटायनिक हो या एनायनिक हो, एक पोलर ग्रुप मौजूद हो। तो यहाँ पर ये पोलर है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? अगर ये पोलर है, again my remind my remind my word, अगर ये पोलर है तो इसका स्टेटमेंट वन इज करेक्ट ओनली, और अगर ये नॉन पोलर है तो फिर दोनों स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। तो इस बात को ध्यान देना है। और इस तरीके से ये सारा क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर लिया और आई होप आपके अच्छे गए होंगे, एग्जाम आपने अच्छा दिया होगा। और अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के नेक्स्ट पेपर के साथ। Thank you.